अगर आपने इस वीडियो पे क्लिक किया है यानी कि आप बहुत ही ज़्यादा खुशकिस्मत हैं, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताऊंगा जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी और उम्मीद करता हूं कि आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो बिना टाइम को वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं ताकि हमारी वीडियो कुछ ज़्यादा लंबी ना हो जाए। बाय the way, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल Fresh Gardening IP को सब्सक्राइब करें। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगा एक ऐसी सब्ज़ी जो कि तकरीबन लोगों की तरह ही रिएक्ट करती है। जैसे कुछ लोग होते हैं मीठे मिजाज के और कुछ होते हैं कड़वे मिजाज के। तो आप लोग समझ ही गए होंगे कि मैं किस वेजिटेबल की बात कर रहा हूँ जो कि सभी लोगों की फेवरेट होती है।
मुझे तो नहीं आता लगता।
तो मैं बात कर रहा हूँ bitter gourd यानी कि करेले के बारे में, जिसे इस्तेमाल करने के काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। पहले नंबर पे आता है ये आपके ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल में रखता है, यानी कि शुगर के मरीजों के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल है। ये स्किन के डिजीजेस जैसे कि फुंसियों का निकल आना, वो पीले पीले जो फोड़े से होता है उनका निकल आना, या चिकन पॉक्स जैसी बीमारियों से ये हमें बचाता है। और तीसरे नंबर पर आता है ये आपकी कुव्वत मुदाफ़ियत को तेज़ी से बढ़ाता है, जिससे जो है आप जल्दी बीमार नहीं पड़ते। और इसके अलावा इसके बहुत से फ़ायदे हैं जो कि मैं आपको इस वीडियो में नहीं बता सकता क्योंकि ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो चलते हैं और आज की इस मज़ेदार से वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो किसी भी वेजिटेबल की जो है अच्छी ग्रोथ और उससे अच्छी हार्वेस्टिंग लेने के लिए उसके बीजों का अच्छा होना लाजमी है। कुछ लोग यही मिस्टेक करते हैं कि वो लो क्वालिटी सीड्स को परचेज़ कर लेते हैं और सोचते हैं कि हमें अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। आपके सारे पैसे ज़ाया होते हैं, आपका टाइम भी बर्बाद होता है और आपकी एनर्जी भी वेस्ट होती है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको सीड जो है अच्छी क्वालिटी के F1 seed लेने हैं। तो सीड को परचेज़ करते वक्त आपको ये देखना है कि सीड की जो एक्सपायरी डेट है वो इस साल की है या नेक्स्ट ईयर की है। तो करेले के बीज दिखने में कुछ इस तरह के दिखाई देते हैं हमको, और इसके ऊपर जो ये लाल नीला ये कोई कलर होता है ना, ये होता है इसके फंगिसाइड एक किस्म का। इससे जो है ये बीज खराब नहीं होते। करेले के बीजों को डायरेक्ट मिट्टी में नहीं लगाना क्योंकि इनके सीड के जो बाहर वाली जो शेल होता है वो काफ़ी ज़्यादा मोटा होता है, इसलिए शायद ही चांस है कि आपके जो सीड है वो जर्मिनेट कर जाएं। तो इसलिए आपको इन सीडों को तकरीबन 12 से 17 घंटों के लिए आपको पानी में छोड़ देना है। तो अभी फ़िलहाल शाम का वक्त है तो मैं इसको डाल दूँगा पानी में पूरी रात के लिए, ताकि इनका ऊपर वाला जो शेल है वो अच्छे से नरम हो जाए। तो ये देख सकते हैं पूरी रात पड़ा रहने के बाद इसके जो शेल है अच्छे से नरम हो गया है। अब मैं इसे लगाऊंगा मिट्टी में। पॉटिंग सॉइल को तैयार करने से पहले आपको इसमें 30% कोकोपीट, 50% गार्डन सॉइल और 20% आपको इस्तेमाल करना है रेत का। बालू सैंड भी हो सकते हैं, कंस्ट्रक्शन साइट से भी आप लेके आ सकते हैं। तो इसे अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है, तो तैयार हो जाएगा आपका सीडलिंग मिक्स। इसमें आपके जो सीड हैं अच्छे से जर्मिनेट करेंगे। अगर आप इतना ज़्यादा झंझट नहीं लेना चाहते अपने पौधों के लिए तो आप सिंपल किसी नर्सरी से जाके जो है मिट्टी को ले आएँ, या अगर आपके घर के आसपास कोई नहर है वहाँ से मिट्टी को ले लें, वो आपके लिए बेस्ट रहेगी। सीड को लगाने से पहले आपको इस मिट्टी के अंदर पानी डाल देना है। ऐसा करने से जो मिट्टी का टेम्परेचर है वो कूल डाउन हो जाएगा। तो मेरे पास कोई बड़ा गमला है नहीं, तो मैं इसी छोटे से गमले में लगा दूंगा बीजों को। तो बीजों को लगाने के लिए सबसे पहले 1 बाय 1 इन बीजों को प्लेस कर दो थोड़े थोड़े फासले पर। तो फिर सॉफ्टली हैंड से आपने इनको हल्का हल्का दबा देना है। तो ये आप देख सकते हैं जैसे मैंने पानी दिया था तो मिट्टी जो है थोड़ी सी सॉफ्ट है। तो जब आप बीज के ऊपर मिट्टी की जो है लेयर लगाने लगे तो आपको ये बात का पता होना चाहिए कि बीज की मोटाई कितनी है। जैसे कि ये आप देख सकते हैं यह है करेले का बीज, इसकी मोटाई को देख लें तो इससे मैं तकरीबन थोड़ी सी डबल जो है मिट्टी की ऊपर लेयर लगा दूंगा। लेयर ऐसे लगानी है कि आपने मिट्टी को इसके ऊपर स्प्रिंकल कर देना है और बाद में थोड़ा सा पानी जो है शावर से पानी दे लें या किसी स्प्रे से पानी दे लें और इसको वहां पर रख दें जहां पर सूरज की धूप नहीं वैसे लाइट आए या थोड़ी सी हीट हो उसमें। ये बात मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मई जून में जो है बहुत तेज़ धूप होती है, जिससे जो है आपका सीडलिंग मिक्स जो है बहुत तेज़ी से ड्राई हो जाएगा। और फिर इसे छोड़ दें कुछ दिनों के लिए। तो अब देखते हैं कितने दिनों में हमारे करेले के बीज जर्मिनेट करते हैं। तो ये आप देख सकते हैं माशाअल्लाह से हमें बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिला है। हमने जो लगाए थे करेले के बीज ये काफ़ी अच्छे तरीके से जो है जर्मिनेट हो चुके हैं और इनकी ग्रोथ भी काफ़ी अच्छे तरीके से हुई है। कुछ और दिनों के बाद जब इसकी कुछ और पत्तियां निकल आएँ तो आप इसको ट्रांसप्लांट कर सकते हैं और ट्रांसप्लांट करने के बाद आपको इसके अंदर फर्टिलाइज़र डाल देना है। I hope आपको ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और मज़ेदार लगी होगी। तो अगर आपको ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार, इन्फॉर्मेटिव और अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि ये आपकी तरफ से हमारे लिए मोटिवेशन होता है। जब आप ज़्यादा सब्सक्राइब करते हैं तो हमें मोटिवेशन मिलता है अगली वीडियो के लिए। तो इसी तरह के मैं आपके लिए और मज़ेदार से वीडियो बनाता रहूँगा। तो इजाज़त दीजिए मुझे, तो मैं चलता हूँ। दुआओं में याद रखें। Happy gardening.
अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं।